सुप्रभाद प्यारे बच्चों आज अन्द पढ़ेंगे वल्लरी का पार्ट पांच मैं हूं नीम नीम का व्रक्ष हमारे लिए बहुत पुड़कारी व्रक्ष होता है इसका प्रत्येत अंक बहुत लापकारी होता है इसके पत्यों को यदि पानी में उबाल कर उस पानी से नहाया जाए तो हमें बहुत राहत मिलती है और इसी प्रकार यदि इसकी पत्यों को सुखा कर कपड़ों में रखा जाए तो कपड़ों में ठीरा नहीं लगता नीम के फल को निबोरी कहते हैं और निबोरी में से तेल निकलता है यदि निबोरी से निकले तेल के बने साबुन से नहाया जाए तो हमारा शरीर में फोड़े कुंशी नहीं होते ये है नीम से तातना नीम के तने से यदि हम दातुन करें अपने दाता करें तो हमारे दातों में कीड़े नहीं लगेंगे और हमारे दातों में सड़न भी नहीं होगी तो इसी प्रकार नीम के बहुत सारे अन्य फायदे भी हैं चलिए एक एक करके सारे फायदे हम बताते हैं नीम के पत्ते नीम की पत्तियों को खाने से पेट की पासंट्रिया ठीक रहती है नीम की पत्तियां खाने से हमारी इम्मुनिटी भी बढ़ती है नीम के पल को निबोली कहा जाता है निबोली का तेल मसूरों की सूजन वर दात की सड़न को दूर करता है दात में गर्ड दातों के कैंसर को भी दूर करता है इसी परकार नीम का तना या उसकी चाल नीम के तने को दातों के रूप में प्रियोग किया जाता है यदि हमें मलेरिया आदी बुखार हो जाए तो हम नीम की पत्तियों को उबाल कर उससे नहा सकते हैं तो इस परकार नीम की का फल उसकी पत्ते उसका तना अत्यन भुड़कारी हैं चलिए अब मैं आपको बचाती हूं कि नीम के अन्य और भी बहुत से पाइदे हैं जैसे नीम की तहनी नीम की चैनी कप्रयोग, खांसी, अस्तमा, मदुमें और पंगस को दूर करने के लिए किया जाता है यह दातुन के भी काम आता है इसके बाद हम जलते हैं नीम के भीजों के बारे में नीम के भीजों से तेल बनाया जाता है पुष्ट रोग और कीड़े मारने के लिए भी इसका प्रियोग किया जाता है यह देखे यह हैं नीम की चाल, नीम की चाल, मलेरिया, पेड़, भुखाग, आतों के चाले, चर्म जोग यह सी बिमारियों को दूर करने के लिए काम में आती हैं किसी प्रकार ये हैं नीम की पत्तियां नीम की पत्तियां भी विमारियों को दूर करने के लिए उप्योगी होती हैं जैसे वुखार, पेट डर्ट, भूख नाम लगना अदीज इसकी बाद हम देखेंगे कि किस प्रकार नीम के फूल हमारे काम आते हैं नीम के फूल का प्रियोग फित्तम करने वक्ताफ करने के काम आता है या फेट के कीरे मारने के लिए भी प्रियोग में लाया जाता है तो बच्चों आपने देखा किस प्रकार नीम हमारे लिए कितना लाग डायक है नीम के पेड़ के नीचे बैठने से भी हमें राहत मिलती है नीम के पत्तों से बने शैंपू से बालों को दोने से बालों में रूसी नहीं आती और नीम की पत्तियां का पेस्ट लगाकर यदि हम बालों में रखें तो हमारे बालों का जड़ना भी बंद हो जाएगा तो बच्चों आपने देखा यदि हमारे कहरे पर दाग निकल आए तो हम नीम की पत्तों को चबा कर खा सकते हैं तो यह थे हमारे नीम के फाइदे